खीच जिको आपाने आखाती जामाते बनिया करे इने बढ़ाउन में थोड़ी मैनाज लागे पर खाउन में अनन्दी आ जावे सब पैल आपत केवाने आदे गंटा वास से विगोन दराला विगोन आरे वज़े से ग्योरो छिलको आसानी निकल जावे आदे पून गंटा ने पचे आपान केवने पाने वने ताल अच्छी तरीकां कूट ले माला खीच वड़ाउन वास से कि ओरी उपड़ी स्कीन उतारने जरूरी हो है ने एक तो खीच वादिस्ट नहीं गोने इन तरह आपा सब हमाम दस्ताना कीच वूट लाला और इन फर्कों होलों वास से सूती रे कपड़ा माते आदी पून गंटा वास से रखाला ताकि जिरू स्कीन है वो अच्छी तरीकां उतर जाओं अगर खीच खामनों है तो मैंने तो करनी बढ़ेला इन तरीकां सारा ग्यों उरो छिलकों अलग होई विए आप इन छिलकां ने ग्यों अलग करन वास्ता आप इनने जटकाला सुख्यारे पाचे आपाने जिको स्कीन है अलग करने वास्ते आपाचे छाडा में आची तरेकों चटक लाला ताकि जिको ग्यों रो छिलकों है वो अलग हो जावे और ग्यों ग्यों अलग निकल जावे अब इनहीं तरीकां कि शारा चिलागा अल्ला कर लाला और अल्ला करयायर पाच आपने फिर खोटाला आपा इन्हें जित्तो बारी चूणसे के उत्तो बारी कोट लाला खीत बस्ता चूणला माते बडाओना यहामें इन वास्त आप unlimited चूर्ला माते खीत बढ़ावाला . अपा पहला देगदी में पाणी डाला जे तो आपनों खीच उन्हें पानी डालाएt आजकर लूग कुकर में में खीच बना पर वह इत्तो स्वाधिश्ट भनने तैयार ही हो जे तो आप इन्हें देगदी में बनावाला आप इन अंदर आप हर्याँ डाला हर्या मतलब साभूतमू जिता आप घेश कोटने तयार करी हेवाई उन्न ही आप तीसरों भागुले अंदर हर्याँ डाला अप घेश कोटने तयार चड़्यों ग ऊने आप पानीरी अंदर डाल अदर dan पानीड उकाड़ा आया पाचे आपने में खीच लाला इन्हें खीच ने चुल्ला माते बढ़नों कम एक उडेंट गंड़ लागेला जित्तों धिमी आच पर बढ़ेला उत्तों हीओ स्वाधिस्ट बढ़ेला इन्हें आपा बीश मुझ थोड़ो थोड़ो करने हीलाता रहा आपने खीच बढ़ने तयार हो गयों है इन चुल्ला मात उतारा चुल्ला मुझ थोड़ा सा खीरा निकाड़न 10-15 मिनिट वास्ता आपने धीमी आच में खीरा में भी पगावाला इन तरीकों खीच बहुत ती अच्छो और स्वाधिस्ट बढ़ने तयार हुया करें तो गरम घरम खीच रेमाते कड़कड खांड और घी कान पर उखाऊनों स्वाधी और अलग हुए आप चाहो तो इने गरवणी साते या पचे हुकोड़ी बढ़ियों और फड़ियारी सब्च साते खाऊनों तो ही अलग मज़ो हुए लो मैं तो खीच बना दियो हुआ खाती चाहरो तो आप कदे बना रिया हुआ